Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड आपका स्वागत है हमारे इस बेहतरीन यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है JR tutorials. तो दोस्तों आज अगेन आपके सामने एक one of the most beautiful biology का लेक्चर वीडियो लेकर आ गया हूं। जैसा कि आप जानते हैं कंटिन्यूअस हम इलेवेंथ स्टैंडर्ड के लिए काम कर रहे हैं। कुछ बच्चों का हाल ही में यहाँ पे एक तरीके से पूछताछ आ रहा था, यानी क्वेरी आ रही थी कि, कि क्या सर हमारा इलेवेंथ का पोर्शन वक्त के पहले कंप्लीट हो जाएगा। तो यार मैंने आपसे ऑलरेडी वादा किया, आपको मैं बताना चाहूंगा कि यार हमने आपको ऑलरेडी एक चीज़ बताया है कि आप लोगों का जो मेनली फाइनल जो एग्जाम होता है वो लगभग मार्च के आसपास होता है। और अभी जो हम लोग का टाइम चल रहा है वो दिसंबर चल रहा है, जनवरी आना बाकी है, फरवरी आना बाकी है। तो अगर हम तीनों को मिलाएंगे तो लगभग approximately we have 90 days. And अभी भी अगर आप काउंट करोगे तो लगभग हमारा सिलेबस 50% से ज्यादा कंप्लीट है, ठीक है। और बस मैं आपसे एक चीज पूछना चाहता हूं, अगर आप एक इलेवेंथ स्टैंडर्ड के स्टूडेंट हैं तो मुझे आप एक तरीके से और हेल्प कर सकते हो, क्योंकि देखो सिलेबस तो हम लोग हर डेली बेसिस पे एक एक वीडियोस अपलोड कर रहे हैं। इलेवन मैथ्स का बेहतरीन तरीके से आ रहा है, मैथ्स टू का ऑलमोस्ट नौशाद सर का बहुत अच्छे चल रहा है, मैथ्स वन का भी हमारा दो से तीन चैप्टर कंप्लीट हो चुके हैं, बाद में संजीव सर भी बहुत लगातार पढ़ा रहे हैं आप लोग को, ठीक है। बायो के लिए मैं खुद पढ़ा रहा हूँ, केमिस्ट्री के लिए थोड़ा सा ऊपर नीचे है लेकिन वो भी कंटिन्यूस आएगा, टीचर्स के प्रोसेस में है हम लोग, वो भी हायर हो जाएंगे और आपके लिए वीडियोस आएगा। मैं आपसे एक हेल्प चाहता हूँ, क्या चाहता हूँ, जरूर से मुझे करना हेल्प, कमेंट करके बताना कि सबसे पहले फिजिक्स के लिए, दूसरा केमिस्ट्री के लिए, तीसरा बायो के लिए और चौथा M1 के लिए और पांचवा M2 के लिए आप लोग को जो फाइनल एग्जाम्स आने वाले हैं, यानी कि आपका जो हाफ टर्मिनल जो था फर्स्ट सेमेस्टर एग्जाम जो दिवाली के पहले हुआ या फिर दिवाली के आसपास जो हुआ रहेगा वो हो गया, तो वो जो चैप्टर्स आ गए आप लोग को वो दोबारा से नहीं आएंगे। तो अब कौन से नए चैप्टर्स आप लोग को आने वाले हैं, तो वो चैप्टर्स आप लोग प्लीज कमेंट करके बताना कि इलेवेंथ फिजिक्स में कितने आने वाले, कौन से आने वाले, चैप्टर नंबर बता सकते, पूरा नाम मत बताओ, चैप्टर नंबर जरूर से बताना। ये एक छोटा सा रिक्वेस्ट है जरूर से सभी इलेवेंथ स्टैंडर्ड के बच्चों को मैं बोल रहा हूं, आप लोग हर एक स्टैंडर्ड के लिए और हर एक सब्जेक्ट के लिए, माफ करना, eleven physics, eleven chemistry, eleven bio, eleven maths one, eleven maths two, आप लोग को कौन से चैप्टर्स आने वाले हैं। और अगर आप लोग ऐसा कमेंट करते हो जिसके भी ज्यादा चैप्टर्स मैच होंगे, क्योंकि आप एक चीज जानते हो कि अलग अलग स्कूल में अलग अलग चैप्टर्स पढ़ाया जा रहा है, किसी को दसवां चैप्टर चालू है फिजिक्स का तो किसी को फोर्टीन्थ चैप्टर चालू किया, किसी को पांचवा चालू किया तो किसी को सिक्स्थ चालू किया, और एग्जाम में भी अलग अलग आते हैं। तो यार हम लोग बहुत ज्यादा कंफ्यूज मत है, क्योंकि टेंथ और ट्वेल्थ बोर्ड जो होता है वो हम लोग को पूरा स्टार्टिंग से लेकर एंड तक लाइन वाइज पढ़ाते हैं हम लोग, क्योंकि सभी आता है, लेकिन आप लोग को सभी नहीं आता है। तो यार हम लोग बहुत ज्यादा तकलीफ में आ जाते हैं उसके वजह से। तो मैं आप लोग से एक छोटा सा हेल्प चाहता हूं कि जरूर से आप लोग क्या करो, कॉमेंट करके बताओ कि which chapter is going to come in your examination, upcoming unit test और upcoming final examination, and definitely if the comment is going to come more, definitely will make that chapter, we will start that chapter only, and उसके हिसाब से हम लोग जाएंगे। तो प्लीज एक छोटा सा हेल्प है, फटाफट से हर एक स्टैंडर्ड के लिए हमें हर एक हर एक सब्जेक्ट के लिए कमेंट करके बताना, चैप्टर्स के नंबर खाली कमेंट करके बता दो, हम लोग वो चैप्टर्स को बनाएंगे फटाफट से। और यार ये मार्च क्या है, लगभग आपका मैंने आपको प्रॉमिस किया है कि फेब तक आपका पूरा सिलेबस कंप्लीट कर दूंगा और मार्च में आपको लाइव रिवीजन मिल रहा होगा इलेवेंथ वालों, आप लोग के लिए। तो पिछले साल शॉर्टकट रिवीजन सीरीज भी हमने स्टार्ट किया था, लॉन्च किया था, एससीआर सीरीज आपको याद होगा, जैसे टेंथ के लिए एलएमआर सीरीज था, वैसे एससीआर सीरीज आपको मिलेगा। तो यार टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, हर चीज हम मेहनत कर रहे हैं आप लोग के लिए, तो वो चीज पॉसिबल होगा, थोड़ा सा पेशेंस और थोड़ा सा प्यार हो, ठीक है। तो आज क्या पढ़ना है, देखो लेक्चर पे आ जाते हैं। तो लेक्चर है हमारा आज इलेवेंथ बायोलॉजी का, और हमारा जो Kingdom Animalia चल रहा है उसका second last lecture, lecture number four, एक और लेक्चर होगा लेक्चर नंबर फाइव, जिसमें ये चैप्टर कंप्लीट होगा। तो आज चौथा लेक्चर में हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं फटाफट से देखते हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे डिवीजन ग्नाथोस्टोमेटा। आपको याद होगा कि हमने वर्टिब्रेटा देखा था, ठीक है, साइक्लोस्टोमेटा देख लिया था। आज हम लोग देखने वाले ग्नाथोस्टोमेटा क्या होता है। तो ग्नाथोस्टोमेटा क्या था वो हमने ऑलरेडी पढ़ा दिया आपको कि ग्नाथोस्टोमेटा के अंदर दो टाइप के सुपर क्लास आ जाते हैं। एक होता है आपका पाइसेस, जो विदाउट लिम्स होते हैं, जिसमें स्केल्स होते हैं, लिम्स मतलब उनके हाथ पैर नहीं होते हैं, ठीक है, विदाउट लिम्स वाले पाइसेस होते हैं, और विथ लिम्स वाले टेट्रापोडा होते हैं जिसके पास हाथ पैर होते हैं, ठीक है। तो आज हम लोग ये जो डिवीजन ग्नाथोस्टोमेटा है जिसमें हम लोग पाइसेस है वो पढ़ने वाले हैं। पूरा पाइसेस यानी कि जो फिश के जितने भी प्रजातियां होती है, पाइसेस का एक्चुअल में मीनिंग होता है फिश, जितने भी टाइप के फिशेस होते हैं ये सभी दुनिया में जितने भी होंगे वो सभी इस कैटेगरीज में आ जाते हैं, पाइसेस में आ जाते हैं। तो ये पाइसेस के अंदर भी बहुत सारे टाइप्स है, वो हमें पढ़ना है, पूरा लेक्चर लग जाएगा, ठीक है, पंद्रह बीस मिनट जितना भी लगे ये लेक्चर ध्यान से सुनना, पाइसेस पूरा कंप्लीट करना है हम लोग को आज। और अगला जो लेक्चर आएगा लेक्चर नंबर फाइव, इसमें हम लोग टेट्रापोडा जिसके अंदर बहुत सारे आ जाते हैं, जैसे रेप्टाइल्स आ जाता है, बर्ड्स आ जाते हैं, ठीक है, मैमल्स आ जाता है, ये सभी चीज आ जाते हैं। तो ये सभी चीज हम लोग कंप्लीट कर देंगे हमारे नेक्स्ट लेक्चर में और पूरा चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। तो बस थोड़ा सा और इंतजार, बाकी न्यू चैप्टर क्या स्टार्ट करना है आप लोग तो कमेंट करके बताओगे, ठीक है। चलिए शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे पाइसेस की। तो पाइसेस जैसे मैंने बोला फिशेस होते हैं, तो इनका मेन कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है वो थोड़ा सा स्टडी करेंगे हम लोग। तो कैरेक्टरिस्टिक्स की अगर मैं बात करूं पाइसेस की, यहां पे आप देखोगे तो ये एक्वेटिक होते हैं और ये यार बहुत मतलब नॉर्मल सी बात है, पाइसेस यानी जितने भी प्रकार की मछलियां हों वो सब पाइसेस होते हैं, तो ऑब्वियसली ये एक्वेटिक होंगे यानी पानी में रहने वाले जीव होंगे। तो पानी में रहते हैं और साथ में पॉइकिलोथर्मिक होते हैं। ये वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है याद रखना, पाइकिलोथर्मिक, पॉय सॉरी पॉइकिलोथर्मिक, इसका मतलब क्या होता है कि ये ऐसे जीव होते हैं कि अपनी बॉडी का टेम्परेचर वो सराउंडिंग के हिसाब से एडजस्ट कर लेते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल कि मैं एक इंसान हूं, अगर मैं एक ठंडी वाले इलाके में गया, मतलब कश्मीर में गया, हिमाचल में गया, बर्फ ही बर्फ है, तो मेरा बॉडी एडजस्ट नहीं कर पाएगा यार, हो सकता है मैं बीमार पड़ जाऊं, हो सकता है डेथ भी हो जाए, ऐसा बहुत सारे एक्सटर्नल लेवल पे प्रॉब्लम हो सकते हैं, करेक्ट है। तो ये सभी चीज नॉर्मल तौर पे देखा गया है और बहुत सारी चीजें होती भी है। तो जैसा भी बॉडी रहेगा उसके हिसाब से क्या करते हैं ये लोग अपना टेम्परेचर को एडजस्ट कर सकते हैं। तो एकदम ठंडा पानी है तो ठंडे पानी के हिसाब से एडजस्ट कर लिया, थोड़ा नॉर्मल पानी है तो उसके हिसाब से एडजस्ट कर लिया, तो ये सभी चीज वो लोग एडजस्ट जो है वो कर लेते हैं, ठीक है। अब यहां पे बात करें लोकोमोशन जो होता है यानी कि जो मूवमेंट होता है इनकी बॉडी का, it is by body muscles. इनके बॉडी में जो भी मसल्स होते हैं, जो शरीर में मसल्स लगे होते हैं, उनके मसल्स के हेल्प से, और साथ में फिन्स होता है। फिन्स तो आप समझते हैं, जैसे एग्जांपल के तौर पे यहां पे मैं बताऊंगा, ये उसका फिन्स होता है, देख पा रहे हो, ये आपका फिन्स होता है, ये फिन्स होते हैं, इसी के हेल्प से वो लोग क्या करते हैं, लोकोमोशन यानी कि पानी में जो है वो तैर पाते हैं, ये आप जानते होंगे बहुत अच्छी तरीके से, ठीक है। तो ये फिन्स होता है, तो फिन्स और मसल्स के हेल्प से पानी में ये लोग लोकोमोट कर पाते हैं, पानी के अंदर स्विमिंग कर पाते हैं, ठीक है। अब एक होता है कॉडल फिन्स। फिन्स में भी बहुत सारे प्रकार होते हैं, एक होता है काउडल फिन्स। तो काउडल फिन्स जो होता है इनके लिए स्टीयरिंग व्हील होता है, जैसे हम लोग गाड़ी चलाते हैं, टू व्हीलर चलाते हैं तो हमारे लिए हैंडल स्टीयरिंग है, फोर व्हीलर चलाते हैं तो ये हमारा स्टीयरिंग है। वैसे यार मछलियों को भी डायरेक्शन अगर चेंज करना है, तैर तो रहे हैं लेकिन डायरेक्शन चेंज करना है, लेफ्ट मुड़ना है, राइट मुड़ना है, ऊपर जाना नीचे जाना है, तो वो स्टीयरिंग व्हील कहाँ है उनके पास, मतलब किस ऑर्गन के हेल्प से वो लोग अपना कमांड करते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास जो डायग्राम है इसमें आप देखोगे ये जो पार्ट दिख रहा है, ये जो लास्ट वाला जो हिस्सा है पूंछ जैसा, ये होता है कॉडल फिन। ये एक ऐसा फिन होता है जिसके मूवमेंट से वो लोग अपने पूंछ को इस प्रकार हिलाते हैं कॉडल फिन को कि वो पानी का डायरेक्शन चेंज, जैसे हम लोग स्विमिंग करते हैं, इंसान स्विमिंग करता है तो हाथ को इस तरफ मारता है, इस तरफ मारता है, डायरेक्शन चेंज करने में हेल्प मिलता है। जो स्विमर्स होते हैं उनको पता होगा। वैसे मछलियां भी कॉडल फिन्स की हेल्प से अपना लोकोमोशन और डायरेक्शन चेंज करते हैं, इसीलिए इसको स्टीयरिंग व्हील कहा जाता है। समझा? अब नेक्स्ट अगर मैं बात करूं एक्सोस्केलेटन, यानी कि जो इनकी शरीर होती है, इनकी बाहर की तरफ से जो स्केल्स होते हैं, ठीक है, वो क्या होता है, वो होता है डर्मल स्केल्स। मतलब आपने कभी मछली खाया होगा या फिर खरीदने गए होंगे तो जो मछली वाला होता है वो क्या करता है, ऊपर का जो स्केल्स होता है उसको अपने वो कांटेदार ब्रश से क्या करता है, वो ब्रश से घस घस के निकालता है, तो एकदम नाखून जैसा पपड़ी जैसा चीजें निकलती है व्हाइट कलर की। तो वो क्या होता है, उनका बाहर का स्केलेटन है। जैसे हमारे बाहर का स्केलेटन क्या है, हमारे लिए एक्सोस्केलेटन कौन सा है, हमारी दाढ़ी है, हमारा बाल है, नाखून है, ये हमारे लिए एक्सोस्केलेटन है। अंदर बोन है एंडोस्केलेटन, बाहर ये वाली चीजें हैं। वैसे उसी प्रकार फिश के भी बाहर के जो बोन होते हैं वो क्या होते हैं, वो उसके स्केल्स होते हैं। तो ये क्या है, डर्मल स्केल्स, ठीक है। और अंदर क्या रहेगा, एंडोस्केलेटन। अंदर के बोन क्या होते हैं, या तो बोन ही रहेंगे एकदम कड़क बोन के बने हुए, या तो वो कार्टिलेज यानी सॉफ्ट बोन से बने होते हैं। कुछ कुछ मछली में एकदम नरम बोन होता है, कुछ कुछ मछली में एकदम कड़क बोन होता है, ठीक है। रेस्पिरेशन ये लोग करते हैं गिल्स के हेल्प से, जैसे हम लोग लंग्स और नोज के हेल्प से करते हैं। फिशेस में क्या होता है, गिल्स प्रेजेंट होता है, जिसको नॉर्मल तौर पे अगर आप देखोगे, यहाँ पे मैं डायग्राम में दिखाने की कोशिश करता हूँ, ये जो पोर्शन होता है, ये जो यहाँ पे एक ऐसा छोटा सा कट रहता है, मतलब माउथ के नीचे, मुंह नहीं बोल रहा हूँ, माउथ के नीचे ऐसा ना एक गैप क्रिएट होता है। आपने मछली अगर ध्यान से देखी होगी तो वो गिल्स होता है, गिल्स के हेल्प से ही पानी से ऑक्सीजन वो लोग खींच पाते हैं, करेक्ट है, समझा। हार्ट जो होता है, जो उनका दिल होता है, हार्ट जो होता है वो दो चैम्बर से बना होता है। कितने चैम्बर होते हैं, दो चैम्बर होते हैं, और वो आगे की तरफ, जैसे इंसानों में आगे की तरफ वेंट्रल होता है ना, वैसे आगे की तरफ वेंट्रल मतलब होता है फ्रंट, वहां पे प्रेजेंट होता है। वेल डेवलप इनका ब्रेन होता है, ब्रेन सोचने समझने की शक्ति होती है इनके, इसके लिए ही वो लोग शिकार से बच के बाहर निकलते हैं, तो ये उनके पास वेल डेवलप ब्रेन होता है। सेक्सेस जो होते हैं वो सेपरेट होते हैं, यानी फीमेल मछली और मेल मछली ऑब्वियसली दोनों अलग अलग होते हैं, हर्माफ्रोडाइट नहीं होते, मतलब एक ही में मेल एंड फीमेल दोनों प्रेजेंट नहीं है, बाइसेक्सुअल नहीं होते, ये इनके जो सेक्सेस होते हैं वो सेपरेट होते हैं, मेल एंड फीमेल अलग होते हैं। मोस्टली जो होते हैं वो ओविपैरस होते हैं, ओविपैरस मतलब अंडे देने वाली मछलियां जो अंडा देती है डायरेक्टली, और कुछ ऐसे होते हैं जो विविपैरस होते हैं, यानी कि वो क्या करते हैं, डायरेक्टली यंग वन को, डायरेक्ट न्यू फिश को क्रिएट करते हैं, डायरेक्ट न्यू फिश बाहर आता है, जैसे इंसानों में बाहर आता है, ठीक है, इंसानों में भी न्यू इंसान डायरेक्ट बाहर आता है, छोटा बच्चा, ठीक है, वैसे ही होता है। अब ये जो आपका पाइसेस था, ये तो आपका बेसिक एक्सप्लेनेशन हो गया, पाइसेस क्या होता है, उसके कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में, उसके फीचर्स के बारे में बता दिया। लेकिन ये जो पाइसेस है ना, ये पाइसेस क्या है, सुपर क्लास है, सुपर क्लास पाइसेस है, ठीक है। तो ये जो पाइसेस सुपर क्लास जो है ना, ये डिवाइड होता है दो और क्लास में। ये कैसे हो रहा है, दो और क्लास में क्या हो रहा है, इसका डिवीजन हो रहा है। तो पहला जो क्लास है वो है कॉन्ड्रिक्थाइस, दूसरा है ऑस्टिचथाइस। तो ये दोनों अलग अलग क्लास में डिवाइड होते हैं। तो super class Pisces is divided into two class, that is the Chondrichthyes and Osteichthyes. तो ये एक्चुअल में क्या होता है, कॉन्ड्रिक्थाइस क्या होता है, ऑस्टिचथाइस क्या होता है, इसको देखना पड़ेगा हम लोग को और इसको डिटेल में जानना पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए आते हैं, सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे कॉन्ड्रिक्थाइस के बारे में। तो क्या होता है Chondrichthyes, that is class कॉन्ड्रिक्थाइस, इसका मतलब क्या होता है? आप देखो ये ऐसे फिशेस होते हैं जो एक्सक्लूसिवली मरीन होते हैं। मरीन का मतलब क्या होता है जानते हो आप लोग? मरीन मतलब सिर्फ और सिर्फ खारे पानी में रहने वाली मछलियां जो समुद्र के पानी में रहती है। ये टाइप की जो मछलियां होती है इसको हम लोग क्या बोलते हैं? कॉन्ड्रिक्थाइस के कैटेगरी में रखते हैं। एंडोस्केलेटन मतलब अंदर का जो इनका हड्डी होता है, जो बोन होता है एंडोस्केलेटन, वो कार्टिलेज से बना होता है, यानी कि इनकी जो हड्डी होती है वो नरम होती है। जैसे हमारे इंसानों की हड्डी आप देखोगे तो बहुत कड़क होती है, करेक्ट है, लेकिन ये मछली जो होती है कॉन्ड्रिक्थाइस वाली, इनकी हड्डियां जो होती है वो सॉफ्ट होती है, एकदम कार्टिलेज। जैसे ये कान है आपका, ये भी कार्टिलेज है, देखो कितना सॉफ्ट है, वैसे ही ये आपका उस टाइप के बोन से बनी होती है। एक्सोस्केलेटन जो होता है, एक्सोस्केलेटन मतलब बाहर का जो हड्डी होता है, जो स्केल्स जिसको बोलते हैं, वो कौन सा होता है? प्लेसॉइड स्केल्स होता है। प्लेसॉइड स्केल्स यानी कि ये एक तरीके से डेंटिकल्स होते हैं जो कि नॉर्मली रेक्टेंगुलर फॉर्म में हो सकते हैं। स्केल्स, स्केल्स तो स्केल ही होता है, लेकिन ये डेंटिकल्स के फॉर्म में यानी रेक्टेंगुलर शेप के हिसाब से प्रेजेंट होते हैं। जो इनकी दांत होते हैं, ये मछली के दांत जो होते हैं वो मॉडिफाइड प्लेसॉइड स्केल होते हैं, मतलब जो स्केल्स जिस प्लेसॉइड स्केल से जो बना है उसी का मॉडिफाइड वर्जन का उनका दांत होता है, जो कि बैकवर्डली डायरेक्टेड होता है, मतलब पीछे की तरफ गया हुआ इस तरह से, ठीक है, ऐसा पीछे की तरफ से ऐसा निकला हुआ रहता है, सो that किसी के ऊपर भी वो लोग जाके अटैक कर सकते हैं, क्योंकि वो प्रीडेटर मछली होती है। आगे पढ़ेंगे हम लोग, ठीक है। माउथ जो होता है वो वेंट्रली पोजीशन होता है, मतलब आगे की तरफ माउथ होता है। एग्जांपल आप देख सकते हो, यहाँ पे इसका माउथ जो है यहाँ पे देखने मिल जा रहा है, यहाँ पे इसका माउथ है, ये मछली है और इसका वेंट्रली आगे की तरफ इसका जो माउथ है वो प्रेजेंट है, ताकि वह ऐसे आके वो किसी भी शिकार को खा सके, ठीक है। अब सिंगल डॉर्सल फिन्स प्रेजेंट है, मतलब इनका जो फिन है डॉर्सल फिन, डॉर्सल मतलब ऊपर वाला, पीछे की तरफ, जैसे हमारे लिए पीछा डॉर्सल ये हो गया, लेकिन इनके लिए तो ऊपर हो गया, तो ये डॉर्सल फिन देख सकते हो लिखा है यहाँ पे, डॉर्सल फिन एक ही प्रेजेंट है, सिंगल डॉर्सल फिन प्रेजेंट है और two pair of lateral fin present है। लैटरल फिन क्या होता है? इस तरफ वाला, ये आप देख रहे हो, ये आपका लैटरल फिन है, मतलब पीछे की तरफ या फिर साइड की तरफ आप बोल सकते हो। तो दो यहाँ पे लैटरल फिन प्रेजेंट होते हैं। लगभग पांच से सात जोड़ी, पेयर्स मतलब जोड़ी होता है, गिल स्लिट्स प्रेजेंट है, यानी कि ऑक्सीजन लेने के लिए जो गैप क्रिएट होता है जिसको गिल्स बोलते हैं, गिल स्लिट्स जिसको बोलते हैं, ये लगभग पांच से सात जोड़ी, मतलब अगर पांच जोड़ी भी बोलोगे तो दस, सात जोड़ी बोलोगे तो चौदह, यानी इतने गिल स्लिट्स प्रेजेंट होते हैं ताकि वो लोग रेस्पिरेशन प्रोसेस पानी के अंदर रहते हुए कर सके। एयर ब्लैडर is absent, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है याद रखने का। एयर ब्लैडर जो होता है मतलब हवा की थैली, जैसे हमारे पास एयर ब्लैडर क्या है, हमारा लंग्स, हम ऑक्सीजन को स्टोर कर सकते हैं लगभग दो पांच सेकंड, दस सेकंड, एक, एक मिनट तक कर सकते हैं, जिसकी जैसी कैपेसिटी होती है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे ये जो फिश है, कॉन्ड्रिक्थाइस वाली जो फिश है ना, इसके पास एयर ब्लैडर प्रेजेंट ही नहीं है, एब्सेंट है, और जिसके वजह से क्या होता है कि ये एक जगह पे रुक नहीं सकती, इसको कंटिन्यूअस तैरना ही पड़ेगा, क्योंकि कंटिन्यूअस तैरेगी तभी वो गिल स्लिट से ऑक्सीजन ले पाएंगे, ठीक है। नहीं तो वो मछली डूब भी सकती है, क्योंकि अगर वो एक जगह पे रुक गई, वो तैरेगी नहीं तो उसको ऑक्सीजन नहीं मिलेगा, क्योंकि एयर ब्लैडर नहीं है, तो उसको कंटिन्यूअस तैरते रहना पड़ेगा। It needs to swim regularly in order to survive, तो रेगुलरली उसको स्विम करना ही पड़ेगा, कंटिन्यूअस स्विम करना ही पड़ेगा, नहीं तो ये डूब भी सकते हैं।
करेक्ट है। अब जैसे मैंने बोला था दे आर प्रीडेटर्स, मतलब ये शिकारी मछली है, ये दूसरे को शिकार करके खाती है, ऐसी मछली है ये, ठीक है। Some of have electric organs, मतलब कुछ मछलियां इसमें से ऐसी होती है जिनके पास कुछ ऑर्गन ऐसा होता है जो इलेक्ट्रिसिटी करंट प्रोड्यूस करता है। जैसे कि आपने नाम सुना होगा करंट मारने वाली मछली होती है, तो उसको हम लोग बोलते हैं इलेक्ट्रिक रे। इलेक्ट्रिक रे एक ऐसी मछली है जिसमें से उसको अगर छुआ जाए तो करंट लग सकता है, तो करंट निकलता है, ऐसे ऑर्गन्स उसमें होते हैं जिसको इलेक्ट्रिक रे के नाम से जाना जाता है। तो कुछ कुछ ऐसी मछलियां होती हैं जिनके पास पॉइजन स्टिंग होता है, मतलब एक डंक होता है, डंक जैसे बिच्छू के पास डंक होता है ना, वैसे कुछ मछली ऐसी है जिनके पास एक ऐसा स्टिंग होता है, डंक होता है जो पॉइजन से भरा होता है। और वो मछली का नाम क्या है आप जानते हो, स्टिंग रे। स्टिंग रे मछली, उसका डंक अगर गलती से लग गया तो इंसान का या फिर कोई भी जानवर का डेथ भी हो सकता है या फिर बहुत खतरनाक सिचुएशन में वो आ सकता है। अब इन मछली के अंदर जो फर्टिलाइजेशन प्रोसेस है वो इंटरनल होता है, मतलब जो भी मेल एंड फीमेल का जो एग्स एंड ओवम जो है, जिसका जो यूनिटी हो रहा है, ठीक है ना, जो फर्टिलाइजेशन प्रोसेस जिसको बोलते हैं, ये आप जानते हो दसवीं में आपने पढ़ा फर्टिलाइजेशन क्या होता है। तो ये जो फर्टिलाइजेशन प्रोसेस जो हो रहा है वो अंदर ही हो रहा है, फिश के बॉडी के, मतलब फीमेल फिश के बॉडी के अंदर ही हो रहा है, इंटरनली हो रहा है। और जब भी वो इंटरनली हो रहा है तो ऑब्वियसली जो फिश होगी वो उसका जो बेबी होगा, जो फिश का जो मछली का जो बच्चा होगा वो भी विविपैरस होगा, यानी कि डायरेक्ट नया बच्चा आएगा, मतलब एग्स फॉर्मेशन नहीं हो रहा है, अंडा यहाँ पे नहीं देगी मछली, डायरेक्ट न्यू वन को प्रोड्यूस करेगी। That is ना, that is nothing but the viviparous, मतलब ये टाइप की मछली जो होती है विविपैरस होती है। एग्जाम्पल्स का इस तरह देख लिया आपने, इलेक्ट्रिक रे देख लिया, स्टिंग रे देख लिया, और एक और एग्जाम्पल है यहाँ पे स्कोलियोडॉन, स्कोलियोडॉन मछली, ये वाली, ये जो डायग्राम देख पा रहे हो, this is nothing but the Scoliodon fish, ये एग्जाम्पल है, इसको आप याद रख सकते हो, डायग्राम भी अगर आपको याद रखना है तो रख सकते हो। तो this was the first feature class of super class Pisces, मतलब पाइसेस के अंदर का जो क्लास है जिसको हम लोग बोलते हैं कॉन्ड्रिक्थाइस, ये आपने पढ़ लिया, करेक्ट है, क्लियर है, यहां तक आपको समझ में आ गया होगा। अब अगला जो टॉपिक है वो है क्या था, कॉन्ड्रिक्थाइस के पास क्या था, ऑस्टिच थाइस। तो सेकंड जो टाइप का क्लास है वो है दोस्तों ऑस्टिच थाइस। अब ये ऑस्टिच थाइस क्या होता है इसको हम लोग स्टडी कर लेंगे और ये हमारा लेक्चर खत्म हो जाएगा। सोचो कितना छोटा लेक्चर था, लेकिन इसके बाद के बहुत मजेदार चीज बाकी है जो अगले लेक्चर में आएगा, वो बहुत मजेदार है, इसको भी पढ़ लेना और पूरा आपका जो लेक्चर होगा वो कंप्लीट हो रहा होगा, ठीक है। तो कोई भी टेंशन और चिंता करने की बिल्कुल जरूरत ही नहीं है, ठीक है। तो ध्यान से देखना ये क्या मैं, मैं क्या पढ़ाने की कोशिश कर रहा हूं। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे क्लास ऑस्टिच थाइस की। देखो ऑस्टिच थाइस क्या होता है, बोनी एंडोस्केलेटन इज प्रेजेंट। ध्यान से सुनना ये बात, मतलब ये जो टाइप की मछली होती है इनके अंदर बोनी एंडोस्केलेटन प्रेजेंट है, मतलब अंदर का जो हड्डी है वो बोन से बना हुआ है, प्रॉपर हड्डी है, कड़क वाला हड्डी है, हार्ड बोन प्रेजेंट है, ठीक है, ये मछली के अंदर। और इसीलिए इस मछली को बोनी फिश कहा जाता है, क्योंकि इसके पहले हमने क्या पढ़ा, कॉन्ड्रिक्थाइस। कॉन्ड्रिक्थाइस के अंदर मछली जो, मछली के अंदर जो बोन था वो सॉफ्ट बोन था, ठीक है, तो सॉफ्ट फिश कहलाएगा, मतलब ऐसा बोल वर्ड तो नहीं है कोई, लेकिन आप बोल सकते हैं सॉफ्ट बोन होता है उसके अंदर। लेकिन ये जो टाइप का क्लास है ऑस्टिच थाइस, इसके अंदर जो मछली है, इसके अंदर जो बोन प्रेजेंट है, हड्डी प्रेजेंट है, वो हार्ड बोन प्रेजेंट है, इसके लिए इसको बोनी फिश कहा जाता है, हड्डी वाली फिश, ठीक है। अब ये एक्वेटिक होते हैं, ऑब्वियसली मछली है तो पानी में रहेगी, लेकिन ये फ्रेश वाटर में भी रह सकते हैं और मराइन वाटर में भी रह सकते हैं, यानी कि फ्रेश वाटर में भी पाए जाते हैं और खारे पानी, समुद्र के पानी में भी पाए जाते हैं। एक्सोस्केलेटन, बाहर का जो त्वचा होता है, बाहर का जो कवच होता है बोन के फॉर्म का, वो क्या होता है, साइक्लॉइड स्केल्स। आपने देखा होगा, ये देखो ये मछली देख पा रहे हो आप लोग, ठीक है, ये मछली देख पा रहे हो। अब इसमें जो स्केल्स होते हैं वो ऐसे प्रेजेंट होते हैं, देखे ना, सर्कुलर पैटर्न में। आपने देखा ये मछली, ये मछली आपने खाया भी होगा अगर आप नॉनवेज लवर हो और आप मछली खाते होंगे तो ये मछली आपने खाया होगा। इसको कतला कहा जाता है, कतला होता है, रोहू होता है, बॉम्बे डक जिसको बॉम्बिल कहते हैं, बॉम्बिल खाया, बॉम्बिल, तो बॉम्बिल मछली हो गई, रोहू हो गया, कतला हो गया, ये सभी टाइप की मछलियां जो होती है वो क्या होती है, एक्सोस्केलेटन, इसमें साइक्लॉइड स्केल्स पाया जाता है, ऐसे गोल गोल वाले जो स्केल्स है ना वो पाया जाता है, और इसी स्केल्स को वो ब्रश करके जो भी मछली बेचने वाला होता है वो उसको निकाल देता है, क्योंकि इसको नहीं खाया जा सकता, इंसान द्वारा ये नहीं खाते, लेकिन कोई दूसरा जानवर होगा तो वो खा सकता है, ये पचेगा नहीं हमारे अंदर। स्केल्स है ना, बोन है ये, ठीक है। तो साइक्लोइड स्केल्स प्रेजेंट होता है। माउथ जो होता है इसके अंदर का, ठीक है, माउथ जो होता है वो टर्मिनल इन पोजीशन होता है। टर्मिनल मतलब एकदम लास्ट में, देखो आप, ये ये आया उसका स्ट्रक्चर, ये बॉडी आया, ये आया, और यहाँ पे आप देखोगे तो माउथ है, ये जो पोर्शन है ये इसका क्या है, माउथ है, ठीक है। इस प्रकार से देखो ये मछली का स्ट्रक्चर है। तो कहां पे, एकदम टर्मिनल साइड में, एकदम लास्ट में, टर्मिनल एंड पे उसका माउथ जो है प्रेजेंट होता है। इसके बॉडी के अंदर टू डोर्सल फिन्स प्रेजेंट होते हैं। डोर्सल फिन मतलब पीछे की तरफ के फिन्स, जिसके हेल्प से वो लोग लोकोमोशन यानी स्विमिंग कर पाएंगे। तो आप देख सकते हो डोर्सल फिन, ये वाला हिस्सा जो आप देख पा रहे हो ये उसका फिन्स है, तो पीछे की तरफ डोर्सल, डोर्सल फिन्स जो है वो प्रेजेंट होते हैं और दो प्रेजेंट होते हैं। वही जो पूंछ होता है उनका टेल, टेल फिन भी प्रेजेंट होता है, लेकिन इसके अंदर टू इक्वल लोब्स प्रेजेंट होते हैं। आप देख पा रहे हो यहाँ पे भी डायग्राम मैं बताने की कोशिश करता हूं। यहाँ पे आप देख पा रहे हो ये उसका टेल, टेल बोन है, सॉरी टेल पूंछ है उसका, और यहाँ पे आप देखोगे तो इसके अंदर दो हिस्सा है सिमेट्रिकल, एक ये वाला हिस्सा और एक ये वाला हिस्सा। तो सिमेट्रिकल दो हिस्सा इसके टेल का जो पूंछ होता है वो प्रेजेंट होता है। टेल जो फिन होता है it is form by two equal lobes, दो इक्वल लोब्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। अब इसके अंदर एक और चीज अगर आप देखोगे तो लगभग फोर पेयर्स, चार जोड़ी प्रेजेंट होती है गिल स्लिट्स की। जैसे इसके पहले हमने कॉन्ड्रिक्थाइस पढ़ा, उसमें लगभग पांच से सात जोड़ी थी गिल स्लिट्स के, जिसके हेल्प से वो लोग ऑक्सीजन ले पा रहे थे। लेकिन यहां पे आप देखोगे तो लगभग चार ही जोड़ी प्रेजेंट है गिल स्लिट्स की, इसके अंदर पाए जाते हैं, ठीक है। अब इसके अंदर एक मजेदार बात यह है कि ये फिश के अंदर एयर ब्लैडर जो होता है वो प्रेजेंट होता है, air bladder is present and उसी के हेल्प से वो थोड़े देर तक ऑक्सीजन नहीं भी लेंगे तो उनका जो हवा है, एयर जो है वो ब्लैडर में स्टोर हो सकता है और वो आराम से एक जगह पे भी रुक सकती है, ठीक है। तो मेंटेन the बायोन्सी, बायोन्सी मतलब तैर सकती है। जैसे कि कॉन्ट्रिक्थाइस का एग्जांपल देखा, वो कंटिन्यूस उसको तैरना पड़ेगा नहीं तो वो डूब जाएगी। यहां पे वो एक जगह पे रुक सकती है क्योंकि उसके पास एयर ब्लैडर है, वो हवा को रोक के थोड़ी देर तक सर्वाइव कर सकती है। तो बायंसी जो होता है, यानी कि जो कुछ बायंसी का मतलब क्या होता है, कोई भी चीज जब अंदर गई तो पानी भी उसको इक्वल प्रेशर लगा के उसको तैरने में हेल्प करता है। That is nothing but the buoyant force, buoyancy उसको कहते हैं। ये हमने साइंस में एट नाइन्थ में पढ़ा है, करेक्ट है। तो बायंसी मेंटेन करने के लिए ये फिश के पास एयर ब्लैडर प्रेजेंट होता है। फर्टिलाइजेशन इस मछली के अंदर एक्सटर्नल होता है, यानी कि जो भी प्रोसेस है फीमेल एंड मेल का जो, uh, जो जाइगोट है, आई मीन टू से जो गैमेट्स है, इनका जो फॉर्मेशन हो रहा है जाइगोट, जाइगोट के बाद जो एम्ब्रियो बन रहा होगा, जो भी प्रोसेस होगा मछलियों का, ठीक है, वो फर्टिलाइजेशन प्रोसेस बाहर हो रहा है, मतलब ऑब्वियसली बाहर हो रहा है, मतलब ये मछली जो होंगी वो अंडा देती होंगी, तभी तो बाहर हो रहा है ना। तो अंडा देने वाली मछली को ओवीपैरस कहते हैं। तो ओवीपैरस होते हैं, ये टाइप की मछलियां क्या होते हैं, ओवीपैरस होते हैं, करेक्ट है। अब एग्जाम्पल क्या है, बॉम्बे डक यानी बॉम्बिल मछली, एक्सोस, एक्सोकोइटस, एक्सोकोइटस यानी फ्लाइंग फिश। आपने देखा है उड़ने वाली मछली, आपने मूवीज में देखा होगा, कौन सा एक मूवी था जिसमें वो समुद्र में इतने दिन तक रहता है वो, इरफान खान की मूवी मुझे याद नहीं आ रही है, क्या नाम था यार।
तो अच्छा ही नाम था, मुझे कमेंट में सजेस्ट करके बताना कौन सा। इरफान खान आपने देखा है, वो एक, एक बो, बोट में वो अकेला रह जाता है, उसके साथ एक शेर रहता है और एक और कोई तो जानवर रहता है, वो लास्ट में सर्वाइव कर लेता है, वो बच जाता है। तो उसमें देखो फ्लाइंग फिश अटैक करती है उसके ऊपर, तो वो फ्लाइंग फिश को बोलते हैं एक्सोइक्वेटस, उसका नाम है। वैसे रोहू मछली खाने वाली मछली है, कतला मछली, ये वाली एग्जाम्पल कतला मछली है। तो ये सभी कुछ फिशेस है, इनको खाया भी जाता है, इसका बहुत सारे उपयोग भी है, यूज भी है। तो ये सभी कैटेगरी किसमें आ जाती है, ऑस्टिच के अंदर आ जाता है। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि ये टॉपिक भी आपको बहुत अच्छी तरीके से क्लियर हो गया होगा। और इसी के साथ हमारा ये जो पाइसेस था, सुपर क्लास पाइसेस, जिसके अंदर हमने क्लास कॉन्ड्रिक्थाइस और क्लास ऑस्टिचथाइस ये दोनों पढ़ लिया अच्छे तरीके से, उम्मीद करता हूं आपको समझ में आ गया होगा। अब बच गया है हमारा लास्ट में टेट्रापोडा। तो टेट्रापोडा यानी लिम्स वाले, जिनके पास हाथ है, पैर है, लिम्स वाले जो जानवर है, रेप्टाइल्स आ जाते हैं इसके अंदर, बर्ड्स आ जाते हैं, मैमल्स आ जाते हैं, करेक्ट है। तो ऐसे कुछ जानवर के बारे में हम लोग पढ़ेंगे हमारे अगले लेक्चर में। तो हमारा जो अगला लेक्चर होगा, लेक्चर नंबर फाइव, ये हमारा लास्ट लेक्चर होगा और उसमें हम लोग ये पढ़ के पूरा चैप्टर को कंप्लीट कर देंगे। और उसके बाद आप लोग फटाफट से कॉमेंट करना हर एक सब्जेक्ट के लिए कौन कौन से चैप्टर की शुरुआत करनी है, जरूर से बताना, और उस हिसाब से हम लोग फटाफट वीडियोस बनाना उस चैप्टर का शुरू कर देंगे। बाकी हमारा JR Tutorials का एक एप्लीकेशन आप जानते हो, तो फटाफट से डाउनलोड करके रख लो, उसके ऊपर भी कुछ वीडियोस आएंगे, ठीक है। तो बस आज के लिए इतना ही। ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज हमें कमेंट करके जरूर से बता देना। वीडियो पसंद आया है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ जितना हो सके शेयर कर देना, और अगर फर्स्ट टाइम आए हो चैनल पे, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना, ठीक है दोस्तों। तो जल्दी मिलेंगे हमारे एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.